कौन थी ये लड़कियां और कौन था वो जिसने ये जगहने अपराध किया उनके साथ शायद इनका व्यभार नहीं बदलेगा जब तक हमारी रूडिवादी विचारधाराई नहीं बदलेगी जब तक हमारा औरतों को देखने का नजरिया नहीं बदलेगा लेकिन हम इन लड़कियों की तथा कथित सो कॉल्ड गलतियों से कुछ सीख सकते हैं और इन गलतियों का मुस लंबी सी लिस्ट में डाल सकते हैं हमारे पुरुष प्रधान समाजने सिर्फ औरतों के लिए बनाई है उन्हें दाइरे में रखने के लिए नमस्कार मैं दव्यांका तरपाथी दहिया स्वागत करती हूं आपका क्राइम पेट्रोल सतर्क विमन अगींस क्राइम के आज के एपिसोड में हमारी आज की कहानी नाकपुर महराश्ट्रा की है एक ऐसा अपराध जिसने पूरे नाकपुर को हिला कर रख दिया था तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये निधी कामत है और निधी कामत नाकपुर के जाने माने बिजनिस्मेन प्रेम कामत की बेटी है और निधी कामत के पास जिस लड़के की डेड बोडी पड़ी हुई है उसका नाम वरुन शिंदे है और वही वरुन शिंदे है ये जिसने पिछले साल मिनिस्टर श्रावन देशमुक के साथ एक फैंसी और बड़े रेस्टोंट को खोलने में पार्टनर्शिप की थी लेकिन हैरानी की बात यहां पर यह है कि ये कार देशमुक के घर की दिवार के पास खड़ी मिली है आप देख सकते हैं ये वो दिवार है उनके और पीछे पुरिस की गाड़ी आ चुकी है श्याम जड़ा कैमरा पहन करो अलव महीं? चौनलो, पीछे, फोलो पैस ngh postpone, gewने को खोलरे सिर्मिए तुर में? यह करनेंके,ぶो अवो गाइजार रहते हैं, गाइजार रहते हैं! नीदी! नीदी! प्रवाइमसीलें लोड़ों प्रोटेंगे रहते हैं, तुम्हेलो! जो, निकाल माडियों और एक्विलन्स! जल, जल! तो जैसा कि आप देख रहे हैं, कि एम्बुलेंस में दोनों लाशों को पॉस्टमाटम के लिए भेजा जा रहा है, साथ में ये गाड़ी भी यहां से जा रही है फॉरेंजिक जांच के लिए, और साथ हमेरे पीछी ये पुलिस की गाड़ी भी यहां से निकल रही है दोस्तों हम आपको बता दें कि निजी के फैमिली के लोग भी यहां पर पहुंच चुपे हैं वो लोग काफी सदमे में हैं और ये फैमिली पूरी तरह से आहत है हम अभी इन से सवाल नहीं पूछ सकते तारा भाइ नगल पूलिस टीशन है भगाप इन्वेस्टिगेशन में हमने पाया है कि नीदी कामत जिसके उम्हें 24 साल और वरुन शिंदे जिसके उम्हें 27 साल थी उन दोनों ने कार के अंदर सूसाइड कमिट किया और पोस्ट मोटम रिपोर्ट से में पता चला है कि दोनों ने भारी मात्रा में नीन की दवाईयां खाली उसके बाद दोनों ने मृतक वरुन शिंदे की गाड़ी में अपने आपको लॉक कर लिया और वहां दोनों की दम गुठने की वज़े से मृत्य हो गए और यहां भी कुछ वैसे ही हुआ है सर्वा खोटा है श्यम का कैमेरा तरन के रूट इस केस को दबाया चाहरा है मेरी ताई ने थी और उनके मंगेतर वरुन शिंदे का मुर्डर हुआ है और उनका मुर्डर मिनिस्टर श्रवन देश्मुक ने किया है अब मिनिस्टर श्रवन देश्मुक के ऊपर इतना बड़ा इल्जाम लगा रही है कोई प्रूफ है पके पास अब मिनिस्टर श्रवन देश्मुक ने किया है चलो निखलो या चलो बंग रो मैड़ाँ चली साइडिके जो बंग रो अगर कूई अब प्रूब कर दैश्मुक को तक्कर दे सकता है ना दादा तो वो सिर्फ आप है आपके पस उसतर ज्यादा पार है लोग आपकी सुनते हैं सही बात है पृती जबके तुम हमारी पार्टी के यूथ विंग का हिस्सा हो और तुम्हें पता है कि इस तरह के मामले कितने डेलिकेट होते हैं हमारा डारेक्टली इन्वल होने का मतलब है पॉलिटिकली इशू बन जाना वैसे भी कार और डेड़ बॉडिज शरवन देशमुके घर के बहार मिली हैं सीधा सीधा केस बनता है हमें इस तरहे केस में पढ़ने की जरूत ही नहीं है पॉलिस अपना आप देख लेगी वही तो प्रॉब्लम है दादा पॉलिस कुछ करी तो नहीं रही है अज केस में क्लोज कर दिया हूने पहले तो तुम रो मत अगर कोई कुछ नहीं कर रहा है तो तुम खुद करो मैं? हाँ तुम केस को रिओपन करवाओ जरूत पढ़े तो पार्टी के रिसोर्सिस का इस्तेमाल करो पर कैसे दादा? परिती तुम युवा हो इस देश की युवा और युवाओं ने इतियास बदल दिया है अगर कमी है तो सिर्फ द्रट संकल्प की तो अस युवा शक्ती को पहचानो और अगे बढ़ जाओ मुझे पूरा यकीन है तुम्हें जिस्टिस मिलेगा और फिर करण है ना तुम्हेरे साथ मुर्खा इसका दुआ? मुझे पूछा क्यों नी? मी का है सुक्के लिए? ताइका खून हुआ है और मैं तब तक शांत नहीं बैठूँगी जब तक कमीने देश्मुख को सजा नहीं मिल जाती पृती ठीक ही कह रही है सुक्की जब ओल के थी आहो नीधी जा चुके हम लोग जिन्दा है और हमें जिन्दा रहना है मिस नागपूर डेथ केस मामले में एक संसनी खेस ख़बर सामने आ रही है सरकार ने निधी की बहन के दौरा की गई आचिका कि S.I.T. इस केस को रियोपन करें को बंजूरी दे दी गई है और इतना ही नहीं हमारे सुत्रों से हमें पता चला है आप पुब्लिक को बता दीजिए एक्स्क्यूज में जी गुड़ लग सर गुड़ लग सर मिस नागपूर केस की इतनी इन्फरमेशन है मारे पास मिस नागपूर हाँ विधी कामत पिछले साल की मिस नागपूर की विजयत आ रही थी तो इस केस का नाम भी उस पर से मिस नागपूर पढ़ गए नाम कुछ भी हो विट्टिम को नहीं जरूर मिलना चाहिए क्या शिंद ही है कोई भी केस की इन्विस्टिकेशन वे इतनी डिलाइ कैसे हो सकती है क्या हुआ से कमाल है क्राइम सीन के कार को तुमारा हवालार खुद ड्राइव करके लेकिया है उससे इविडेंस को कितना नुकसान पहुचा होगा आप तो जानते हो सर जिस तरह वहां भीडी घटा हुई थी ना और सब लोग अपने आपको रिपोर्टर बनाना चाह रहे थे सर गोखले का ड्राइव कर नहीं लाता ना यहां पर वहां जो पब्लीक थी रहां कार में बटके लॉंग ड्राइप निकल जाती सर लेकिन इसके वज़े से क्राइम सीन के इविडेंस नष्ट होगे उसका क्या हाँ सब यह यह फॉरंज सिक की रिपोर्ट कितना बहरोसा रखेंगा इसके उपपर सर हमने अपनी तरह से पूरी कोशिश किया सर लेकिन वो नीधी कामत की बहन पृत प्रिती ने मिनिस्टर श्रवन देश्मुप पर रिजाम लगाया सर मारी तीम पर बहुत प्रेशर था सर ने कि इतने कॉन्फिडेंटली कह रही है यह सुसाइट ने मरडर है यह कोन है सर यह कारन कुल करनी मेरे मंगेतर नीधी और वरुन के बारे में बता है मेरी ताई खुबसूरत ही नहीं बल्कि इंटेलिजेंट और प्यॉरहाटेड थी लोकल ब्यूटी कॉंटेस जीतने के नहीं लिगता था बस गिफ्ट्स और लेटल सेंट करते रहते थे पर उन्होंने कभी किसी पर ध्यान नहीं थी फिर एक साल पहले जब वो मिस्स नागपूर बनी तो पहली बार वरुन शिंदे से मिली और इस एवेंट के स्पॉंसर क्लीर स्किन ब्यूटी प्रोड़क्स के अठर को बुलाओंगी, मिस्टर वरुन शिंदे जी यहां आए और मिस नीधी कामत को यह क्रॉं पहने है। CONGRTULATIONS Thank you so much It was amazing night, thank you so much, bye bye see you, take care, bye अरे आप, आप गए नहीं अपीदाख? मैं बस निकल ली दा था, तो मैंने सोचा के तुमने जो मुझे अज़ मुझे क्राउन पिनाने की अपरचुनिटी दी थी मेरा भी फर्स बन्त है कि उसके बतलेवे में तुम्हें तुम्हें डिनर पेले के चलू हूँ ताई को वरुन से प्यार हो गया था, वरुन में वो सब कुछ था जो ताई अपने एक लाइफ पार्टनर में जाहती थी वो पढ़ा लिखा था, आपना बिजनस इस्टाबिश करना चाहता था और सबसे इंपोर्टन बार वो बहुत अच्छा इंसान था, हम भी उससे मिलने लगे थे यह तो तो तुम मिली चुके हो, वो है करन, पीती's प्यांसे पूप, हाई, हाव वी यू? आप गोड़ी, डोना ब्रिंग? नहीं बस अरे पी हो यार, ब्रिंग सब कुछ अच्छा चल रहा था, पर बाबा को ताई और जीजू के बार में पता चल गया अपली जात विगड़ी है, हमारी बराबारी नहीं हो सकती और मैं मर जाओंगा लेकिन इस रिष्चे के लिए कभी भी हाने ही कहूँगा, कभी भी तु समझाओ ना इगला, अहो तदी आइकोन तर यहाँ, बाबा, एक ताभ बेटू यहाँ एक बात कर लीजिए, प्लीज, देखो, मैं आपसे कुछ नहीं मागूँ, अकर आप उससे एक बार मिलोगे ना आपका नजर्या बदल जाएगा बापा, प्लीज, प्लीज, आई सावना अहो मेरी फैमली का एक क्वीटर पेटका बिजनस है और मैं एक रेस्टरेंट कुलनिगी भी प्लनिंगर रहा हूं इसके लिए मैंने लोन भी लिए और मैं रेस्टरेंट शरवन देश्मुक के साथ पार्टनर्शप में कुलने आपका क्या वो फ्रॉड जोटा गटिया इंसान शरवन देश्मुक? ने, ने, वो एसे इंसान नहीं है देखिए, भली वो पॉलिटीशन हो लेकिन में परसनली जानता हूं वो बौत अच्छ इंसान है एक मिनिट मेरी बेटी और शरवन देश्मुक कावी लेना देना हूँ यह तो में बरदास्टी नहीं कर सकता ठीक है? अच्छ इंसान आपको अपने पसंद के लड़के से शादी करने के लिए प्रशराइस करना स्टार्ट कर दिया पर ताई तो वरुन से ही प्यार करती थी और उसी से शादी करना चाहती थी और बाबा उनके आगे नहीं जुके तो ताई और वरुन जीजु ने फैसला किया कि वो चुप-चाप सगाई कर लेंगे और उन्होंने सगाई कर ली अपने दोस्तों के बीच हम भी तो थे वहाँ अरे भाई शुरू करो ए जलो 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 जीजु कितना शर्माएंगे आप कि अरे उन्हो जलो एफ। अरे जब चलो जलता रहेगा सबसे आपने जलो जलोगए जलोगए यह जलु झालपी अरे भाई, क्या शकल बना के रखी है? भाई, युज्ट गॉट इंगेज, अरे खुशी तो तोड़ी दिखा, कमान! अरे नेनी कुष्णी, अरे मैं खुश हूँ, उपस मैं सोच था कि इह सब तो हो गया, पर जब नीदी के पेरेंट्स को मालूम पड़ेगा तो क्या होगा? अरे अरे बहुत मुश्किल है, एंगेजमेंट तो हो गई, पर शादी का क्या? एक रास्ता है, तुम दोनों नो भाग के शादी कर लो, किना मुझा जाये गना गाइस की? अरे चांधनी, यह सब बादना फिल्म और कहानियों में अची लगती है, असल दिंदी में फ्यूचे का क्या हमारी बढ़ाई, आने बच्चों की बढ़ाई, बिजनस, क्या करेंगे? और कैसे सर्वाइब करेंगे? और वैसे भी इन सब के इलावा, हमारे पेरेंट्स को में बना होना पड़े, ओफो, आज का दिन तो एंजोई करो, इतना प्यारा दिन है, भई, जीजु और ताई का इक डांस दो बनता है, हाँ? महुल बहुत अच्छा था सर्व, तोनों बहुत खुश्त है, हम ऐसे कोई भी वाँ से जाना नहीं चाता था, पर सर्व लेट हो गया तो हम सब अपने अपने घर निकल गया, निकलने से पहले ताई ने मुझे बोला था कि वो घर पे मिलेंगी, तब ही बात करेंगी और वो तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि इन सब के विचे शरवन देशमुक का हत था, क्योंकि वो अच्छा आदमी नहीं है सर, ताई ने मुझे बताया था, वरुन उने जब शरवन देशमुक से मिलाने ले गया था, तो उसका बरताव ताई के तरफ सही नहीं था, सर, हम लड़ तुम चाहो तो मैं तुम्हें पार्टी का अमिस्टर बना सकता हूँ, हमारे साथ रहेंगी तो देश क्या वर्ल्ल फेमस हो जाएंगी अब, क्या कहती है, जोइन के रिंग है हमारी पार्टी? नहीं, थांक यू, मनात्पर में ठीक हूँ, एक दिन मैं इत्तिफाक से गर जल क्या समझती हो तुम अपने अपको, ये तो वारुन के बाज़ से झेल रही हूँ मैं तुमें, बना तुम से बात करना तो क्या, तुमारी शकल देखने का भी शौक मी है, लीव, मैंने कहा निकलो यहां से, तो श्रवन ने कुछ नहीं किया, किया न शर उसके बाद इसने बरुन को परेशान करना शुरू करे तुम, वरुन के बिजनेस में जो भी पैसा लग रा था वो वो शरवन उसे बिना बताय निकाल था सर और ने मार्केट से बहुत उदार लिया वा था, उसका इंटरस भी भर रा था, उसका इंचर्ष भर आ जगना था वो कभी लगाई नी बिजनस मिसर ये श्रवन बीच में से पैसे निकालता था सासारे और ये बाद श्रवन ने खुद मेरे सामने बूली तरी मत कैसो है मुझे तो के बास कहने की तो के बास तो बदी अच्छा शब्द है तो तो आस्तिन का साप है जिसने मेरे भरोस से गोड़स है ये तामे इस से बात कर किता खटी आदमे ने अच्छ से जानता हूं मैं निदी को किस नजर से देखता है हां उसे घर गया दाना चुट है के तू? जोट सुट मेरा पार्टनर इसले से थपड़ मारा हूं अगर रिवेट क्रॉस की ना तो गहां गयाब करूंगा तो जब पता दिंशालेगा अबरा अपनी वो पार्टनर्शिप खतम क्या तेरे गहां पैसा निकाला ना उसका सब मुझे हिसाब चाहिए एक एक पैसे का एसाब चाहिए सम्झा रहा? मेरे एसाब सब बोल जा अपने पैसे को और उसमिसनागपुर को भी और इस लड़ाई की एक मेने के अंदरी दोनु की मौत हूँए वो हमे कार में मिले एसी हाले तमे ताई के कपड प्र थे सर हमें शक है कि शरवन ने पहले निदीकार रेप किया और उसके बाद उसका मढद तो निदी के सलवार उसकी 80 तक थी सर अब आप ही बताई अगर कोई सुसाइड करेगा तो अपने कपड़े इस आलत में क्यों छोड़ेगा? उनके शरीर पे निशान थे ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने बुरी तरह से उनको बारा हो, सर अब प्लीज श्रवन देश्मुख को छोड़िए गामत, उसको सक्ट से सक्ट सुधा दीजिएगा सर, सर श्रवन देश्मुख के सीडिया रिपोर्ट के अनुसार, वो उसी शाम मुंबई चला गया था, फिर रात में अपने घर बापस आया, फिर दूसरे दन सुबह जल्दी चला गया, और फिर दोपहर में अपने घर आया, सर ये सारी चीज़े इस रिपोर्ट में मेंचि परशी नहीं हुई है, किसी ने कुछ ने बुच्छा, नहीं सर, हम बुच्ते हैं, ≤ जी कहिए, शरवन जी अच्टिया, जी रुखिये ओ सर बाहर कुछ पुलिस वाले आये हैं क्या चिए होने है अरे आप बिना पर्मिशन के अंदर कैसे आ सकते हैं तुमरस आपको बोलो एसाइडी की टीमा ये मुंबई से मिस्स नाकपूर केस के बार में बात्चित करनी है जाही आप लोग यासे मुझे इस बारे मैं कोई बात न मुझे करनी है बात आपसे कुछ ऑप्शन भी नहीं है कुछ सवाल पूछने आपसे वारे लेकर रहा है नहीं ना जब वारे लेकर आओ ना तब यहां पर आना चुरो शिर्की और जैसा कि आप लोगों ने भी देखा कि SIT शरवन देशमुख से मिलने आई क्योंकि विक्ति आप अभी भी चुप रहेंगे अभी भी यही कहेंगे कि वो दोशी नहीं है बाबा उससे बाद आए बोली देशमुख सार्ब क्या बोले है बोलने से उधो सब प्रोब्लम्स ख़ाडी हो रही है वो आपकी बेटी है ना पृती जो हमारे खिलाब बोर रही है उसे दो अगर हम सम्झाने पर राएंगे तो तकलीफ हो जाएगी, कामत जी, ओपर से आपका बिजनर टूबे वासो अलाग है, गुड़ नाइट अहो, अहो आएका तरी माझा, अहो अहो, अहो, सुनिये मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है, और इस केस के बारे में मुझे आगे इन्वेस्टिगेशन नहीं जाहिए, लिखो बाबा अपको पता है, मैं ऐसा कुछ नहीं लिखूंगी प्रिति! क्या कर रहे हैं आप बाबा, क्या आप भी श्रवन देश्मुक्य साथ हैं? उसके साथ मिलके आपने ताई और जीजु को माणने की सादश की है क्योंकि आप नहीं चाहते थे कि उन बनों की शादी हो प्रिति, अरे, क्या आप भोल रहे हैं तू? मुझसर चा, मेरे बच्छे जब तक इसके दिमाग से अपन निकल नहीं जाता है, इसके सूरत नहीं देखूगा निकल जब! आप क्या मुझे निकालेंगे बाबा, मैं खुद आप जैसे ड़त-पोक आदमी के साथ नहीं रहना चाहती और अब तो में ताई को इनसाफ दिला के रहूंगी प्रिधी, प्रिधी, सुन मेरे बाट, प्रिधी फिर क्या करण? घर छोड़ दिया मैंने क्या? हो का तुम अभी? एमजी रोट पे हूँ ठीके, तुम महीं वेट करो, मैं आता हूँ चलो कहा? मेरे घर और कहा? जादी से पहले, घर में तुमाहे साथ कैसे रह सकती हूँ सॉलिशन तो है मेरे पास, अलग-अलग कमरे में रह लेंगे पर जादीन नहीं और जब तक शादी नहीं होती, जब तक आओ फिलाल मेरे अपनी शादी से जादा आई को इलसाफ दिलाना ज़रूरी है आई खुश नहीं तेरे बाबा, कैसे नहीं? खुश नहीं क्या है क्या है? एक मिटा तेरे बाबा तो कुछ बोलेंगी नहीं पर तू हीला इकड़े कश्याला गयो नहीं आई इस घर के वने अले बहु है और तू बूल गया, तूने अपने हाथों से खंगन देते से सगाई में होने वाली है, हुई नहीं है आज नहीं तो कभी नगी तो शादी हो नहीं है फिर तो यही आईगी ना क्या फरक पड़ता है मुचे फरक पड़ता है यह यहाहाँ नहीं रह सकती तो सुन मेरी बात तू निकल इस गर से और बापा को साथ मेले के जागा क्योंकि प्रिती तो इसी घर में रहीगी संजी? तू इसके लिए हम लों को हमारी गर से बाहर दिका लेगा? आपका गर आई तू बूल रहे है शायद यह गर मेरा है तूने और बाबा ने अपने हाथों से मेरे नाम किया था अगर याद ने आ रहा तो पेपर लेके आता हूँ करन? हाँ सब ठीक है ना? हाँ सब ठीक है आई तुम आओ मेरे साथ तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखा देती हूँ प्रीती निकल तो पड़ी थी अपनी बहन और उसके मंगेतर को इंसाफ दिलाने सिफ श्रवन ही नहीं उसके पिता भी दुश्मन नजर आ रहे थे और गजेंद्र अपनी राजनीती कारण साथ नहीं दे पा रहा था इस बीच में अगर कोई प्रीती के साथ था तो वह करन था करण के सपोर्ट और खुद की द्रंटा के कारण प्रीती ने इस लड़ाई को जारी रखा प्रीती बार-बार S.I.T. को फोन करकरके उनसे केस के प्रोग्रस के बारे में पूछ रहे थी उसे उम्मीद थी कि S.I.T. कोई जादू की छड़ी घुमाएंगे और श्रवन को दोशी करार देंगे ऐसा तो नहीं हुआ लेकिन S.I.T. जब कोट के ओर्डर का भेट कर रहे थी कि नीदी की नहीं थी सर भौसकता है यह पुरानी चोटो पोसे पारणम में बोट में यह कुछ मेंशन नहीं है चिकर पोसे पौस्पार्टम में हिसता के ःसारब से इनों नील की गुलियां 모든 वे थी लेकिन मुझे लगता है उनको गुलिया कहिए ऑली हूँ उसका हिट और अन किया, गाड़ी लॉक कर दी, ताकि अक्सिजन खतम हो जाए और गुटन से दोनों मर जाए. शिर के मुझे इस सुसाइड में मरडर लगता है. लेकिन जब दोनों नहीं मरें, तो एक कातिल पैनिक हो गया. और दिन निकलने वालेगा, सड़क पे लोग भी आने वाले थी. तो उसने कुशी का दरवाजा खोला होगा, उसको कुशन दिखा, वो कुशन उसने लिया और अधी कंभू दबोच दिया. अब वो वरुन को भी मारना चाहता था. तो गाड़ी तो दिवार से एक दम चिपक के पार की गई है, तो वरुन की साइड का दरवाजा खोलना तो बहुत मुश्किल है. शिर्केत, तुने फोटो में देखा, वरुन की बोड़ी दरवाजी को उस तरम जुकी थी. तो वरुन को मारने के लिए वो निधी के ऊपर से गया, उसने वरुन का मुबी ऐसा दब ओ चाहल लेकिन वो इताना फ॔र्स ने दे पाया, तो यह तो उसने कुशन नीचे गेरा दीया होगा, ये कुशन नीचे गिर गया, भाद ने उसका नाग उसने दबा दिया, के लिए यहां पर सपोर्ट लिया अपनी बॉडी को एक्जेस्स करने के लिए हो सकता है इसका बतलब काच पे काचिल के फिंगर्पिट होने चाहिए जो पहले जांच में मीस होगे शिर्क है एदराबाद से फिंगर्प्रिंट एक्सपर्ट को बुला और कार के फिर से जांच क्या हुआ जल्दी बोलेगा सरी है तुम्हें पता है नागपूर में अपनी पारटी के छवी खराब होती जा रही है मैं सब जानता हूं कतमची यह यह सब मेडिया वालों के साजिशा है बिना आपके धुआ नहीं उठा यह मीस नापूर का केस अपने हाथ से छुटता जा आपके जाएगा? जी पुण दिखा उपने वाइरी कॉड्यों कर लिया तो? तुम भी दिखाओ यहां क्यों बुलाएं देखो यह साइटी मेरे पीछे गुत्ते की तरह पड़ी भी उसे हटा दो और यह निविस्टेकेशन बंद करा दो सब के लिए अच्छा होगा और मेरी ताइका क्या? जो तुमने उनके और वरुन जीजु के साथ किया वो? तुम्हारी बहन ने अपने यार के साथ सुसाइड किया और इसके लिए तुम्हारा बाब सिमेधार है मैं नहीं पतानी क्यों अफरत करता है तुम सब से इतनी बिनावजा इन लफडों की बज़ा से मेरा पॉलिटिका अलाम खराब हो रहा है हाई कमान भी नराज है मुससे हाई कमान तुम जब जेल जाओगे ना तब दिखाती हूँ हाई क्या करेगा प्रस करो याद मदलब तुम नहीं मान होगी तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं इस बात के लिए मान जाओँगी लगता है बहुत जल तुम अपने ताइस से मेलने आवाली समझाओ इसे अब और रहो प्रिथी तुम टेंचन में की दिख रहा है वो कितना डरा हुआ है इसमें तुम्हारी जीत है सब ठीक होगा डादा कुछ पता चला क्या जिससे हमारी मदद हो सके हाँ मिला ना कुछ ऐसा बेटा जो तुम्हारी जिल्दगी पचा सकता है अब मेरी बात को ध्यान से सुना बंद करो इस इन्वस्टिगेशन को और SIT को वापस जाने के लिए बटा जो होना था सो हो चुका है अब गड़े मुर्दिमों तुखा रहा है यह क्या कह रहे हैं आप मैंने आपको अपना गुरू माना है और आप इने तो SIT का ओप्शन सजेस्ट किया था अहां मैंने ही ऑप्शन दिया था लेकिन अब मैं ही रोकने के लिए कह रहा हो ना मिटा मुझे गुरू मानती हो ना तो मेरी बात मैं जब तक टाई को इंसाफ नहीं मिल जाता मैंसा कुछ नहीं करोंगी बड़ा तुम बात को नहीं समझ रही हो मुझे डर है कहीं इसका अंत तुमारे लिए बट बुरा ना हो तो मुझे आया ना तो देखा इधर वो लड़की गिरू थी अभी पुलिशाएंगे क्या है चलो चलो पीछ आट पीछ आटो काम नहीं है चलो मांगे जो चिक करो मुझे आटो सरी, ये तो प्रीथी काम अट है देखके लगता है कर रापको मोडर होगा प्रीथी, प्रीथी, मेरी बच्ची क्या हुआ थे, प्रीथी धाला दुप्चा समाधा, धाला नेक्दा खुप्चा वमेरी दोनों मच्ची इथ आपको यकिने कश सरहाबनदेश्मुख का है काम सरस्पादेश्मुख को यो सकता है क्योंकि उसने मुझे अधम धिया घंकिए प्रीथी को रोख लूँ प्रीथी जो हमारे किला आप बोल रही है अब समझा उसे, अगर हम समझाने पर आएंगे तो तकलीफ हो जाएगी कामद जी उसके बद मेरो और पृति का जगड़ा हुआ पृति प्रिति पहर चोड़ के भाग गई और करण के साफर एफ पर आपने उसे जाने दिया प्रिति, नहीं, प्रिति, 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 क्या लगता है तुम्हें? तुम्हें भी लगता है सर, प्रिति का कून श्रवन नहीं किया है, उसने कल शाम को मेरे सामने उसको लगता है बहुत जल तुम अपने ताई से मिलने आवाली हूँ. उसके मादो बहुत अपसेट थी. उस उन्सान जगे क्या गर नी गई होगी? उझे नहीं पता साथ. मैं जब वो ओफिस से घर लोटा तो घर पे नहीं थी. आई है और बावा ने भी उसे जाते हुए नहीं देखा. जल लगा अपने आई से मिल ले गई होगी. ठीके, जाओ तो. सिर्के, इसका स्टेट्मेंट क्रॉस चेक कर. और क्राइम सिन वाका डंडाटा मिकाला. वाज इतने भी CCTV इस सब का फूटिज का लिख कर. आखर प्रीती को किसने मारा? क्या अपनी बहन को इंसाफ दिलाने की चाहत ही प्रीती की मौत का कारण बनी? या इसके पीछे की वजह कुछ और थी? पुलीस ने फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट को बिलवाया और उन्हें कार की खिड़की से एक पार्शल फिंगरप्रिंट भी मिला. जैसा पी आई ने सोचा था ये एक ही उंगली का फिंगरप्रिंट था. लेकिन ये किसी नतीजे तक पहुँचाने लाइक नहीं था. अगर हमनों ने डिसाइड कर लिया ना तो किसको भी बुला सकते हैं और सबसे मेन बात कानों से कोई ने बचेगा. चल रख फोन रख. देखेब मैंने कुछ ने किया है ना ही निधी के साथ तो पृति ने कंप्लेंट किया है मजग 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 में की? कंप्लेंट मैं भी कर सकता हूं किसी के खिलाब पर सबूत का है अब बिना सबूत कंप्लेंट के कोई मायने नहीं होते हैं और वो वरून वरून के साथ जो जगडा हुआ था वो भी जूट है हाँ वो सच है हम तोनों के बिश प्रोब्लम्स हुए थे और जगड़ भी हुए थे और प्रेम का मत प्रेम का मत तुब दंकी दी थे न तुमने प्रीती के जुटे दिसामों के वज़े से हाई कमान मेरे पीछे पड़ा हुआ था तो क्या गर था मने प्रेम से का कि अपनी बेटी को समा ले नीदी के साथ जो बढ़ताओ कर रहे थे उसका गया सार अब खुबसूरत लड़गी से कौन बात करना नीश जाएगा अब वरून के तुरूष से मेरी पैचान होई थी तो मजाग बस्ती हो जाती पर हाँ अब तमीज ही नहीं कि मैने उसके साथ जैसे उस गजेन चंद्रा करने की मतलब बुरी नज़र थी उसकी नीधी पर मेरे बास उसके रिकॉर्डिंग है मैं अब को सुनाता हूँ आप खुदी सुन लेजे उसने क्या कहा था ओल पार्टी कॉंट्रेस में में अरे मिस्स नागपूर मतलब अपनी हुई ना देखना मिस्स नागपूर भी हमी बनाएं जैसा कि देखा अपने देश्मुकजी चार घंटे की पूष्टाज के बाद पुली स्टेशन से बाहर आये हैं और उनके चेहरे के हाव भाव को देखर यही लगता है कि पुलीस कोन के खिलाफ कोई पुक्ता सबूत नहीं मिले हैं उन्होंने बाहर आते ही हमें वी का साइन दिखाया हम इस केस पर लगातार बने हुए हैं आप देखते रहिए टीवी थाटी ब्लड लॉस के वजए से उसकी मौत मौत का टाइम राथ से बारा से दो बजे की बीच का है सर उसके प्राइवेट पार्च में ड्राइट समिन के ट्रेस्स मिलें लेकिन पूरे बोड़ी पर इंजरी या कोई मार्क्स नहीं मिले जो रेप या जबरदस्ति की तरफ इसारा क पता नी हम दोनों कैसे एक बॉस्रे में इंवॉल्व होगे कुछ पता यह नहीं चेले सार तो फिर तूम दोने उसके श्ती का फायदा उठायांतों नाजिश कि मैं अपने कुछ क्लोज दोस्तों रिष्टदारों को बेजने भी वाला थे बहुत सिंपल शादी करना चाहते थे थे फिर आगे क्या होगा आगे सर मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं कुछ काम से घर से बाहर निकला था और जो मैं वापस है तो तो प्रीती घर पर नहीं बहुत अच्छी कहानी सुनाया तुन्हें कोईशिडेंस मराठी में इसको योगायोग के मतलब मतलब योगायोग नहीं मानूम हमारे डंब डाटा के इसाब से तुम्हारा मोबाइल स्वीच ओफ होने से पहले जहां प्रीती का मर्डर हुआ ना उसके आसपास का लोकेशन यठी सफ आफ कैना चाहते कि मेन प्रीती गो अर अफने माइन को फ्रेष करने के लिए अपने हमारी फूटर के बारे में तोनी के लोगे होग फोन बंद होगा नहीं दिया वैने в Senugma कि मुझे नहीं पता था कि प्रिती वहीं पर है जहां पे मैं हूँ सब में सच के हैं नो सब्सक्राइब का इस नो पीज़्ाइब करेंगे स्वहरे फ्यूचर का प्लानिंग हम करेंगे इसके विज्टर मैं पषारा है मुझे सर अब चूट है सब सब शिर गह के वरॉन के कार पे हमें जो फिंगर प्रिंट मिले थे उ स्वहरें से मैच हुए सर तो उसकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई है, बड़ जल्दी आजाएगी, इसके भी फिंगर पर मैक्च करवा कि देखो, ठीके साब, और अवरून और नीधी के क्राइम स्पॉर्ट का डम डाटा चेक करो, देखो कुछ नहीं कहानी सामने आती है कि है, तुम जो बोल रहे थ जिस दिन पृति का मुर्डर हो और बाहर भूम रहते हैं, बाइक से, वो सच हो सकता है, सर मुझे छोड़ रहे है सर, सर आपनों मुझे पता कि होगा पक्का, कि यह जो मैने का सब सच है, हाँ, लेकिन एक बात जो हमने पता कि वोरून का मरेटा थी, तो उसके कार के उपर तुमारे फिंगरपिंट मिले, ऐसे कैसा हो सकता है, सर मेरे मिले, तुम उसको विटाना भूल गया होगे, निकल रहे होगे ना, गाईगडबड में, नहीं, क्योंकि तुमारे मोबाईल लोकेशन उसी जगह की उस रात की दिखा रहे है, मतलब जिस वख वरून का मर्डर काहनी मत बना, सज बाता है, चिरगे, कितने दिपस पार है यारच, पचावस, चोलो फिर शुरो जाओ, ने ने ने, सर मेरा कुछ प्लान ने था इसमें सर, ये सब करादर आए, उसको सुनग रहे हो निदी के साथ किसी भी कीमत पर उसने मुझे लालस दिया, उसने काह गजंदर को आँ, आँ बोल दिया, लेकिन सा मास्टर माइंड वही है सर, आप उसको बुलाईए, मेरे सामने में काऊंगो उसके सामने सब कुछ, उसने कारा है सर ये, समुझा, सब मुझा, सज बाता, सज बोल, नाटक नही है, सज बोल, राद मुझा, वरुन निदी जब पार्टी से निकले तो, मैंने प्रिती को पहले घर चोड़ा, उसके बात मैंने प्रुन को कॉल किया, और ताकि गजंदर के घर पर आगे उससे मिलने के लिए, उसके पास प्लाहन है जिससे उनकी सारे प्रवलम सौल हो जाएगी, हम दोस्ते और, और प्रिती भी गजंदर क खोला मिला कि खोली गोलिया नहीं खाई न, तो गजंदर बगणने न, इसके उड़ करते हैं, जोड़ा जोड़ा कि दोस्ते पार आगे जोड़ा, एटक्साय थे, हम आज़ा जोड़ा, टूजऑ तो आगे तो आगे आगे ठोड़े के खोला जोड़ा कि मुझे लाके एवा तो गाड़ी में श्रवन के खर के फास छोड़ दो, ताकि श्रवन पे जाए, तो मैं ड्राइब कर लेगिया सर गाड़ी, और श्रवन के खर के लगाई, तो मैंने देखा कि वो दोनों जिन्दा थे, सांस ले रहते हैं, तो मैंने हीटर फूल कर दिया, ताकि भुटन से मर जा अच्छा हो ना, फिंगरप्रिंट मिटाना भूल गया, पुरिति को क्यो मारा? यहाँ, उस दिन जब हम, जब हम श्रवन से मिलके आए तो मुझे, मुझे गजंदर का कॉल आया, उसने कहा कि मैं पृति को कहूं कि वो इंपारी बंद करना, तो मुझे बुस्सा आगिया, तुम्हें क्या लगता है, यह सब इतना असान है, तुमने इससे बड़े-बड़े क करते हैं, तुम्हें लिए उससे बड़े नहीं है, तुम्हें लिए मैंने वरुन और निदी को ठीकाने लगा दिया, इसका मतलब यह नहीं कि, तुम्हें तो बस मुझे गजंदर के कॉल के बारे में बताने अख रहती थी, और उसने सब सुन लिया, वो पोलीस्पाने की ब बलाते हैं, उससे कंफरंट करते हैं, सबूती कठा करते हैं, उसके बाद पुलिस को बता देंगा, तुम्हें परोसा है ना मुझे, फिर वो मान गई, फिर तु उसको सुनसान जगे पहले की गया, अमने गजेंदर को यहां क्यों बुलाया है, यह कित्ती सुनसान जगा है, हम कहीं और भी तो जा सकते थे, तुम्हें यही जगा क्यों चूसकी, तेरा तो फ्यूचर सौल हो गया, बटा, तीन-तीन मर्डर के जुर्म में तो अभी अंदर रहे हैं, अल दे बेस्ट, सर, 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 मेरी बात चुनी, सर, सर, आप बोली ना सर, सर, मैं अपने फ्यूचर के और वो उस तक पहुच भी गई थी, ठीक, अपने कतल से पहले है, श्रवन जो शुरू से ही दोशी नजर आ रहा था, वो निर्दोश निकला, कम से कम इस केस में तो, गजींद्र ने श्रवन की बातों को महस कहानी बताया, और पुलीस को भी उसके खिलाफ कोई सबूत नही तो चलिए मैं दिव्यांका तरपाथी दह्याब लेती हूँ आपसे विदा, फिर मिलूंगी एक नए केस के साथ, तब तक देखते रहिए, Crime Petrol सतर्क, Women Against Crime, एक औरत परवार, अब हर औरत का भार, जैहिंद्द